छत्तीसगढ़ के कांकेर जिले के छोटे बेटिया थाना क्षेत्र के कलपर और आपाटोला के जंगलों में देश का सबसे बड़ा नक्सल एनकाउंटर हुआ। इस एनकाउंटर में 29 माओवादियों को मार गिराने में छत्तीसगढ़ पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी। और इस एनकाउंटर के बाद जैसा कि बस्तर आईजीपी सुंदरराज ने जानकारी दी कि उस इलाके में माओवादियों की मौजूदगी की परफेक्ट हिंट मिली थी और इसी सूचना के आधार पर ये एंटी नक्सल ऑपरेशन लॉन्च किया गया था। 15 अप्रैल 2024 की देर शाम जो है छोटे बेटिया पखांजूर और बांदे से जो है जवानों की एक टुकड़ी, जिसमें करीब एक जवान शामिल रहे हैं, उस इलाके में जा पहुँचे जहाँ माओवादी पनाह लिए हुए थे। और फिर 16 अप्रैल दोपहर करीब एक बजे के आसपास ये एनकाउंटर शुरू हुआ और इसमें 29 माओवादियों को मार गिराया गया। जैसा कि बस्तर आईजी ने यह भी जानकारी दी कि लोकसभा चुनाव को प्रभावित करने के उद्देश्य से माओवाद संगठन के जमावड़ा की सूचना मिली थी और इसी आधार पर एक बड़ा ऑपरेशन प्लान किया गया था और जिसमें छत्तीसगढ़ पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी। इस एनकाउंटर के बाद नक्सल संगठन ने भी एक प्रेस नोट जारी कर पुलिस पर बेहद गंभीर आरोप लगाते हुए इस एनकाउंटर के लिए बस्तर ही नहीं बल्कि छत्तीसगढ़ के तमाम भाजपा नेताओं पे निशाना साधते हुए भाजपा नेता इस एनकाउंटर का जिम्मेवार करार देते हुए जन अदालत में सजा देने की बात कही है। अब जो है इस एनकाउंटर के बाद नक्सल संगठन ने भी जैसा कि प्रेस नोट जारी कर तमाम जो उनके मारे गए साथी रहे उनतीस नक्सली इनके नाम दिए थे और इसके साथ पुलिस ने भी बताया था कि इनकी शिनाख्तगी हो गई है। पुलिस ने अब जो जानकारी साझा की है वो ये है कि इस एनकाउंटर में एक करोड़ पचासी लाख पचपन हजार के उनतीस नक्सली मारे गए। सभी मारे गए माओवादियों पे इनाम घोषित रहा है। तो ये जो तमाम मारे गए नक्सली रहे हैं, मेरे दर्शकों ने मुझसे कहा था कमेंट सेक्शन में कि सर आप जो है मारे गए नक्सलियों के संबंध में भी जानकारी दीजिएगा। तो जो मारे गए नक्सली हैं, जैसी जानकारी पुलिस ने उपलब्ध कराई है, उनकी जन्म कुंडली लेकर आया हूं। नमस्कार, मैं मुकेश चंद्राकर हूं और आप Bastar Junction देखना शुरू कर चुके हैं। Bastar Junction में आज देश के सबसे बड़े एनकाउंटर में मारे गए उनतीस नक्सलियों की जानकारी लेकर मैं आपके सामने आया हूं। इस एनकाउंटर में जैसा कि मैंने बताया कि एक करोड़ पचासी लाख पचपन हजार के इनामी माओवादी मारे गए। जो मारे गए माओवादी हैं इन पे एक करोड़ अठहत्तर लाख का इनाम घोषित रहा है और साथ में जो वेपन्स रिकवर कर लिए गए हैं उन पे सात लाख पचपन हजार का इनाम छत्तीसगढ़ शासन द्वारा घोषित कर रखा था। इस एनकाउंटर में दस लाख का एक इनामी नक्सली, आठ लाख के सत्रह इनामी नक्सली, पांच लाख के पांच इनामी नक्सली, दो लाख के एक इनामी नक्सली और एक लाख के पांच इनामी नक्सलियों की मौत हुई है।
और तेलंगाना महाराष्ट्र के साथ ही छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव, मानपुर मोहला, कांकेर, बीजापुर, दंतेवाड़ा और नारायणपुर के जो निवासी रहे हैं ये मारे गए हैं इस एनकाउंटर में। तेलंगाना के जो नक्सली रहे हैं इसमें दो इनामी नक्सली शामिल रहे हैं। शंकर राव जो कि बड़े नक्सल लीडर हुआ करते थे, नॉर्थ बस्तर में इनका बड़ा दबदबा हुआ करता था। इन पे आठ लाख का इनाम घोषित रहा और इसके साथ ही ये जो वेपन इस्तेमाल करते थे वो था ए के फोर्टी सेवन और इस पे जो है छत्तीसगढ़ शासन द्वारा इस वेपन पे ही तीन लाख का इनाम घोषित कर रखा गया था। और जो शंकर रहे हैं ये जयशंकर भूपालपल्ली जिले के निवासी रहे हैं, जो कि तेलंगाना के निवासी रहे हैं। उसके साथ इनकी जो पत्नी रहे हैं वो भी इस एनकाउंटर में मारे गए हैं, जिनका नाम रजीता बताया गया है। इन पे छत्तीसगढ़ शासन द्वारा पाँच लाख का इनाम घोषित रहा है और ये अपने साथ आठ एम एम का राइफल रखती थी, जो कि इस एनकाउंटर के बाद रिकवर कर लिया गया है और इस वेपन पे बीस हजार रुपये का इनाम घोषित रहा है। इसके साथ महाराष्ट्र से भी एक नक्सली रहे हैं जिनका नाम सुरेखा उर्फ शर्मिला रहा है। ये गढ़चिरौली की निवासी रही हैं। इस इन पे एक लाख का इनाम घोषित रहा है और राजनांदगांव से भी, राजनांदगांव के निवासी नक्सली भी इस एनकाउंटर में मारे गए हैं, जिनका नाम रीता सलामे बताया गया है। इन पे पाँच लाख का इनाम घोषित रहा है। ये अपने साथ इंसास वेपन रखती थी और इंसास भी जो है वो रिकवर कर लिया गया है और इस पे डेढ़ लाख का इनाम घोषित है। मानपुर मोहला जिले से भी जो है इस एनकाउंटर में मारे गए लोग शामिल रहे हैं। कोहका थाना क्षेत्र के आमाकोडो जो गांव है, यहाँ के निवासी विनोद गावड़े, जो कि औंधी मोहला संयुक्त एरिया कमेटी के मेंबर रहे हैं और साथ ही उप कमांडर भी रहे हैं। ये अपने साथ एसएलआर रखा करते थे, एसएलआर सेल्फ लोडिंग राइफल, जिसपे पाँच लाख का इनाम घोषित रहा है विनोद गावड़े पे, और जो एसएलआर है इस पे छत्तीसगढ़ शासन द्वारा डेढ़ लाख का इनाम घोषित रहा है। कांकेर जिले के तीन जो निवासी रहे हैं वो मारे गए हैं। सुकलाल पद्दा जो कि परतापुर एरिया कमेटी के मेंबर रहे हैं, परतापुर एरिया जनताना सरकार के प्रभारी भी रहे हैं। ये छोटे बेटिया थाना क्षेत्र के ही चिंतपुर गांव के निवासी रहे हैं और ये अपने साथ सिंगल शॉट राइफल रखा करते थे। इन पे पाँच लाख का इनाम घोषित रहा है और जो वेपन ये अपने साथ इस्तेमाल करते थे उस पे तीस हजार का इनाम रहा है। इसके साथ जैनी नाम की एक महिला माओवादी भी मारी गई, जो पीएलजीए सदस्य रही हैं। पीएलजीए मैंने अपनी पिछली रिपोर्ट में इसका पूरा नाम बताया था, फिर से बता दूं, पीपल्स लिबरेशन गुरिल्ला आर्मी। और ये मेंढकी एलओएस की सदस्य रही हैं। एलओएस मतलब लोकल ऑर्गेनाइजेशन स्क्वाड। ये अपने साथ 12 बोर का वेपन रखा करती थी और जैनी पे 8 लाख का इनाम घोषित रहा है। 12 बोर वेपन पे छत्तीसगढ़ शासन द्वारा तीस हजार का इनाम घोषित रहा है और ये छोटे बेटिया थाना क्षेत्र के कलपर की ही निवासी रही हैं।
सबसे अधिक नक्सली जो है वो बीजापुर के निवासी रहे हैं। चौदह नक्सली जो है वो इस एनकाउंटर में जो मारे गए हैं वो बीजापुर के निवासी रहे हैं। इसमें रवि उर्फ बचनू माडवी, जिस जो कि पीपीसीएम का सदस्य रहा है, पीपीसीएम यानी कि पार्टी प्लाटून कमेटी मेंबर, और साथ ही एमएमसी दस्ते का कमांडर रहा है। एमएमसी यानी कि मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, जो कि एक नया जोन माओवाद संगठन द्वारा तैयार किया जा रहा है, वहां का कमांडर रहा है। सबसे अधिक इनाम रवि पर ही घोषित रहा है, दस लाख का इनामी नक्सली रहा है रवि, और ये गंगालूर थाना क्षेत्र के ओकेम्पाल गांव का निवासी रहा है। इसके साथ रमेश ओयाम की भी इस एनकाउंटर में मौत हुई है। ये पीपीसीएम के सदस्य रहे हैं, एमएमसी के स्टाफ रहे हैं, इन पे आठ लाख का इनाम घोषित रहा है। ये मिरतुर थाना क्षेत्र के बेचापाल के निवासी हैं। इसके साथ एक और महिला माओवादी जो मारी गई हैं, कविता सोडी, ये पार्टी सदस्य होने के साथ साथ एमएमसी की स्टाफ रही हैं। ये बासागुड़ा थाना क्षेत्र के नेडूर गांव के निवासी हैं, इन पे एक लाख का इनाम घोषित रहा है। कार्तिक उर्फ सोनू की भी मौत हुई है इस एनकाउंटर में, जो कि पार्टी सदस्य रहे हैं, एमएमसी के स्टाफ रहे हैं। एमएमसी के स्टाफ होने के साथ ये गंगालूर थाना क्षेत्र के मर्रेवाड़ा गांव के निवासी रहे हैं। इन पे छत्तीसगढ़ शासन द्वारा एक लाख का इनाम घोषित रहा है। संजिला उर्फ इडमे मरकाम मड़काम की भी मौत हुई है, जो पीएलजीए के सदस्य होने के साथ साथ एमएमसी स्टाफ रही हैं। करका गांव की ये निवासी हैं। करका गांव जो है गंगालूर थाना क्षेत्र में पड़ता है और इन पे आठ लाख का इनाम घोषित रहा है। गीता कर्मा की भी इस एनकाउंटर में मौत हुई है, जो कि पीएलजीए सदस्य रही हैं, एसजेडसीएम की गार्ड रही हैं। एसजेडसीएम यानी कि सब जोनल कमेटी मेंबर की गार्ड रही हैं और ये बहरमगढ़ थाना क्षेत्र के ताकीलोड की निवासी रही हैं। इन पे आठ लाख का इनाम घोषित रहा है। भूमे उर्फ सुनीता, जो कि पीएलजीए सदस्य रही हैं, ये भी S J S Z C M की गार्ड रही हैं। ये उसूर थाना क्षेत्र की निवासी रही हैं। इन पे भी आठ लाख का इनाम घोषित रहा है। इस एनकाउंटर में लालू उर्फ अविनाश की भी मौत हुई है, जिन जो कि पीएलजीए सदस्य रहे हैं, एमएमसी स्टाफ रहे हैं। ये बासागुड़ा थाना क्षेत्र के निवासी रहे हैं। इन पे आठ लाख का इनाम घोषित रहा है। पिंटू उर्फ पिंटो ओयाम, जो कि पीएलजीए सदस्य रहे हैं और उत्तर सब जोनल कमेटी के सदस्य होने के साथ ये भैरमगढ़ थाना क्षेत्र के दरबा गांव के निवासी रहे हैं। इन पे दो लाख का इनाम घोषित रहा है। और इसके साथ जीनू उर्फ गुड्डू करटम, जो पीएलजीए के सदस्य होने के साथ एमएमसी के स्टाफ रहे हैं, ये नैमेड थाना क्षेत्र के दुर्दा गांव के निवासी रहे हैं। इन पे आठ लाख का इनाम घोषित रहा है। सीताल उर्फ सीताराम मंडावी की भी मौत हुई है, पीएलजीए सदस्य रहे हैं, ये एसजेडसीएम के गार्ड रहे हैं। ये भैरमगढ़ थाना क्षेत्र के मर्रामेटा गांव के निवासी रहे हैं और आठ लाख का इनाम इन पे घोषित रहा है।
इसके साथ राजू कुरसम की भी मौत हुई है, जो कि पीएलजीए सदस्य रहे हैं, एसजेडसीएम के गार्ड रहे हैं। ये कुटरू थाना क्षेत्र के परकेली गांव के निवासी रहे हैं और इन पे आठ लाख का इनाम घोषित रहा है। शीला उर्फ सीलो कुंजाम, जो कि पीएलजीए सदस्य रहे हैं, ये भैरमगढ़ थाना क्षेत्र के उतला गांव की निवासी रही हैं और इन पे आठ लाख का इनाम घोषित रहा है। देवाल की भी मौत हुई इस एनकाउंटर में, जिन पे जो कि पीएलजीए सदस्य रहे हैं, प्रेस टीम के सदस्य रहे हैं। बीजापुर थाना क्षेत्र के तुमनार पंचायत के निवासी रहे हैं, इन पे आठ लाख का इनाम घोषित रहा है। और इसके साथ नारायणपुर जिले से भी पांच नक्सली मारे गए, नारायणपुर जिले के निवासी रहे हैं ये नक्सली। इनमें अनीता उसेंडी, जो कि पीपीसीएम के सदस्य रही हैं और कंपनी नंबर पाँच की मेंबर होने के साथ ये ओरछा थाना क्षेत्र के मोहनार गांव की निवासी रहे हैं। इन पे आठ लाख का इनाम छत्तीसगढ़ शासन द्वारा घोषित किया गया था। इस एनकाउंटर में शर्मिला शर्मिला पोड़ियाम, जो कि पार्टी सदस्य रही हैं, एमएमसी की स्टाफ रही हैं, ओरछा थाना क्षेत्र के बटवेड़ा गांव की निवासी होने के साथ इन पे एक लाख का इनाम घोषित रहा है। इसके साथ सजंती उर्फ संतीला उर्फ लक्ष्मी नुरेटी की भी मौत हुई है, जो पीएलजीए की सदस्य रही हैं, मेंढ की एलओएस की सदस्य रही हैं। इन पे आठ लाख का इनाम घोषित रहा है। और ये ओरछा थाना क्षेत्र के विरुलेर गांव की निवासी रही हैं। और इसके साथ बजनाथ पद्दा की भी मौत हुई है, जिन पे जो कि पीएलजीए सदस्य रहे हैं। ये मेंढ की एलओएस के सदस्य होने के साथ इन पे छत्तीसगढ़ शासन द्वारा आठ लाख का इनाम घोषित किया गया था। इसके साथ सुनीला मड़काम की भी मौत हुई इस एनकाउंटर में, जो कि पीएलजीए सदस्य रही हैं, एसजेडसीएम की गार्ड रही हैं। ओरछा थाना क्षेत्र की निवासी रही हैं, जो रेखावाही गांव है वहां की निवासी रही हैं। इन पे आठ लाख का इनाम घोषित किया गया था। दंतेवाड़ा से एक नक्सली मारा गया, जिसका नाम रोशन उर्फ कोशाल मड़वी बताया गया, जो पार्टी सदस्य सदस्य रहे हैं और एसजेडसीएम के गार्ड होने के साथ ये कटे कल्याण के निवासी रहे हैं। इन पे एक लाख का इनाम घोषित किया गया था। तो ये तमाम वो नक्सली हैं जो इस एनकाउंटर में मारे गए। इस एनकाउंटर के बाद नॉर्थ बस्तर में माओवाद संगठन का एक तरीके से कमर टूट चुका है। कांकेर के इलाके के छोटे बेटिया के इलाके में एक बड़ा जो एनकाउंटर हुआ, इसी में ये सारे नक्सली मारे गए और नॉर्थ बस्तर में काफ़ी सक्रिय रहे हैं। शंकर राव, जो कि बड़ा नाम रहा है, उसकी भी मौत हुई है। जैसा कि नक्सल संगठन ने खुद ही इस बात की जानकारी दी प्रेस नोट जारी कर कि उनके अलग-अलग विभाग के जो है नक्सली कलपर और आपाटोला के जंगलों में पनाह लिए हुए थे। इसी दौरान पुलिस के जवान वहां पहुंचे और एक बड़ा एनकाउंटर किए और पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी, नक्सलियों को बड़ा नुकसान, बड़ा आघात पहुंचा है।
नक्सल संगठन ने अपने प्रेस नोट में इस बात का भी जिक्र किया है कि इस एनकाउंटर में 12 नक्सली मारे गए थे, जबकि 17 नक्सलियों को पुलिस ने निहत्थे पकड़ा और घायल अवस्था में पकड़ा और उन्हें घटना स्थल से करीब दो किलोमीटर की दूरी पर जो नक्सलियों का शहीद स्मारक है उस जगह पर ले जाकर गोलियों से भून दिया। ये आरोप नक्सल संगठन की तरफ से लगाए गए थे। हालाँकि सरकार और पुलिस ये कह रही है कि ये सभी जो है नक्सली रहे हैं और नक्सली खुद भी स्वीकार कर रहे हैं कि ये नक्सल साथी रहे हैं उनके जो इस एनकाउंटर में मारे गए हैं। मुझको लगा कि मारे गए तमाम जो नक्सली रहे हैं उनसे जुड़ी जानकारियां Bastar Junction के दर्शकों को दी जाएं। उनसे जुड़ी जो जानकारियां पुलिस द्वारा हमें दी गई कि उन पे कितने का इनाम रहा है, ये नक्सल संगठन में किस पद पे रहे हैं और ये कहाँ के निवासी रहे हैं, इस बात की जानकारी Bastar Junction के दर्शकों को होनी चाहिए। तो मैंने ये रिपोर्ट नक्सलियों की उस जन्म कुंडली पे बनाया है जो जन्म कुंडली पुलिस ने हमको उपलब्ध कराया है। बड़ा मामला यह है कि पहली बार एक करोड़ पचासी लाख पचपन हजार के इनामी नक्सली मारे गए हैं। तो मुझको लगा कि ये जानकारी भी दे दी दे दी दे दी जानी चाहिए Bastar Junction के दर्शकों को। और अगर आपको लगता है कि ये जानकारी महत्वपूर्ण रही है, इस पर चर्चा भी होनी चाहिए, इसे दिखाया भी जाना चाहिए कि देश के सबसे बड़े एनकाउंटर में कितने नक्सली मारे गए और उन नक्सलियों की कैसी जन्म कुंडली रही है, किस पद पे वो पदस्थ रहे हैं, कितना इनाम उन पे घोषित रहा है। तो आप इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। इसके अलावा चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।